हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है Knowledge All About के इस वीडियो में मैं हूं स्रवड पटवा आज आप सभी मुबाइल के माध्यम से डॉकुमेंट, स्केन, फोटो, रिसाइज, पीडियो बनाना तथा दूसरों को कैसे भेजते हैं यह सब आप बिना प्रिंटर के मुबाइल से ही करने के लिए जानेंगे पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी आउनलाइन फॉर्म भरने वाले तथा SSC वाले इस वीडियो को जरूर सुरू से अन तक देखें आप अपने मुबाइल के प्ले स्टोर में जाएं प्ले स्टोर में जाने के बाद आप डी ओ सी स्केनर टाइप करें आप इसका इंटरफेस देख लिजिए लोगों किसी साफ से रहता है आप अपने मुबाइल में इंस्टॉल कर लिजिएगा मेरे मुबाइल में इंस्टॉलिड है इसलिए ओपन का ओप्सन आ रहा है इंस्टॉल करने के बाद आप भी ओपन पे क्लिक करें ओपन पे क्लिक करने के बाद मैं आपको डॉकुमेंट कैसे स्केन करना है इसमें आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे केमरा और गेल्दी का दो आपसन बना हुआ है केमरा पे क्लिक करें उसके बाद आप जिस डॉकुमेंट को इसके न करना है उस पे आप क्लिक करें वहाँ पे डॉकुमेंट सेशन को ही सेलेक्ट करें उसके बाद यहाँ पे रेक्टिंगर पे क्लिक करके इसको अल सेलेक्ट करने कंटिनीव करें continue करने के बाद यहाँ पे देख लिजे आईडी कार्ड बूक फोटो बहुत सारे यादर हैं इसमें आप डाकॉमेंट बहाग को स्लेक्स करके रखें यहाँ पे राइट बटन पे क्लिक करें यहाँ पे आप यह देखे इस तरह आपका इस तरह इसकेन हो जाएगा इस तरह आपको मैंने डाकॉमेंट इसकेन करना बताया दूसरा मैं आपको फोटो में नाम और डेट लिखकर उसका साइज बनाना कैसे होता है वो बताने वाला हूँ अपना गैल्डी पे क्लिक करें गैल्डी पे क्लिक करने के बाद फोटो को सेलेक्ट करें फोटो को सेलेक्ट करने के बाद रेक्टेंगल पे क्लिक करें आज सेलेक्ट हो जाएगा उसके बाद आप यहाँ पे बहुत सारे आपसम दिखाई देंगे जिसमें आपको टेक्ट पर क्लिक करना है, डबल टैब करना है, उसके बाद अपना नाम दिखना है, नाम के साथ, यदि डेट मांगा है, तो डेट डाल दीजे, फोटोग्राफ पर, उके बटन पर क्लिक करें, इस तरह देख सकते हैं, एडिट टेक्ट कोई गलत हुआ है, तो एडिट कर लें, फोट साइज या आप यहां से चेंज कर सकते हैं, जिसे साथ साथ को फोट चाहिए, उसके बाद फोट के बगल में आपको कलर दिया हुआ है, किस परकार कलर कर चाहिए, सेलेक्ट कर लें, उसके बाद बैक्ग्राउंड कलर दिया हुआ है, बैक्ग्राउंड कलर दोस्तों, सबसे अच्छा वाइट ही रहता है, इस परकार कर लें, और यह भाग जो आपको दिखाई दे रहा है, इसको हमेशा लेफ्ट इंसाइड के, में करके इसको जीरो पर रखें, उसके बाद सेलेक्ट पर कलिक करें, इस परकार आप देख सकते हैं कि इसका बैक्ग्राउंड जो है वाइट हो चुका है, आप इसको अपने हिसाब से ड्रैक करके, एडजस्ट करके, आप इसको सेट कर लें, इस परकार करने के बाद आप राइट बटन पर क्लिक करें, फिर से राइट बटन भी क्लिक करें, इस परकार आप देख सकते हैं कि इस नाम और डेट लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, आज कल सेसी के फॉर्म में अधिकतर डेट फोटोग्राफ पे माग रहा है, जो विद्दार थी बार बार अपना फोटोग्राफ नहीं खिशाना चाहते, इस परकार उप्योग करके फोटोग्राफ का इस्तमाल कर सकते हैं, दूसरा मैं आपको इसी एप्स में पीडियो बनाना तथा दूसरों के पास भेजना बताने वाला हूँ, बैक पे क्लिक करें, आपको जिस डॉकुमेंस का पीडियो बनाना है, कैम स्लेट करने के बटन पे क्लिक करें, मैनौलली पे क्लिक करें, कंटिने व क्लिक करें, यहाँ से आल स्लेट कर लें इस तरह आप अपना डॉकुमेंट्स कर लें इस वकार राइट बटन पर क्लिक करें यह आपका डॉकुमेंट्स फाइफ हो चुका इस पर इसको आप जाइब शेयर आपशन या ओपन diff प्रिक करके यहीं सिखा सकते हैं सेयर अपूशन पर क्लिक करेंगे तो आपको liegt KemK करना है या अशेयर ऐन इना ख्रुर्क है को करना थ्ट एक को करना है तो सबीक कर के इस दिखिए आपका जो है गाइउ अई reyडियो को कंप्रेस कर सकते हैं इस तरह देख लिजिए फिर से कंप्रेस 651 के भी का है जो कि टूटली 3.36 MB का था तो इस प्रकार आप यहां पर कंप्रेस कर सकते हैं दोस्तों आप किसी भी documents, photo with signature या photo with name, PDF किसी को भी आप इस एप्स में असानी से कंप्रेस कर सकते हैं जैसे आपका यह document है इसको यदि आपको कंप्रेस करना हो तो आप यहां से भी क्लिक करके compress button का इस्तमाल करके यहां से भी compress कर सकते हैं साथ ही यदि आपको सिर्फ इसको करना हो तो share पर जाए only file पर जाए उसके बाद आप यहां पर compress पर जाए यदि देखे 1.72 MB का है इसको आप इस तरह compress कर सकते हैं यह दिखें इस तरह compress कर सकते हैं 603 MB का है आप अपने विग्यापन में या form भरने में किस टाइप का आपको वहां पर कितने के भी कमांगा है उसे साथ से आप यहां पर compress कर सकते हैं जैसे photograph यह हो गया इसको भी आप share पर क्लिक करके only this file compress compress पर क्लिक करके देखें टोटलिस का तेरह पाइंट फाइब के भी का था जिस पे आप compress करके इसको और भी कम कर सकते हैं इस तरह आप कर सकते हैं और साथ ही मैं आपको इस apps में एक और function बताने वाला हूँ कि यदि किसी तरह आपका documents delete हो जाता है तो आप इसे पुना रिस्टोर कर सकते हैं देखें इसमें computer की तरह इसमें trace bin दिया होता है पहले से जो documents delete किया हुआ है उसे आप असानी से यहां restore करके पुना प्राप्ट कर सकते हैं दोस्तों मैं आपको एक और apps के बारे में जनकारी देने वाला हूँ जिसके मादहम से आप अपने photograph के size को असानी से कम कर सकते हैं आप अपने play store में जाने के बाद आपको की रिडियूज लाइट टाइप करना है आप इसका इंटरफेस देख लिजे ओपन बटन पर क्लिक करें यहां पर देखिए डारेक्ट चूज फोटो का अपन दिखाए देर हमाय आपको दिखाने वाला हूँ कि दिखाने वाला हूँ आपको एक photograph जिसमें आपको एक फोटोग्राफ दिखाने वाला हूँ एक फोटोग्राफ डाउंडोड्स क्लिक मोर डिटेल्स से देखिए यह 11.78 kb का है इसको मैं रिडियूज लाइट में क्लिक करके इसको जो है साइज बनाना बता रहा हूँ इस तरह आप इसे 45 kb करना हो तो start पर क्लिक करें इसमें value not less than इसमें कम है इसलिए ज्यादा नहीं होगा मैं आपको दूसरा दिखाने वाला हूँ दोस्तों जैसे यदि आपका यह फोटो है आप इसको screenshot ले करके आपको कम करके उसमें दिखा रहा हूँ यदि ज्यादा हो तो कम हो जागा कम है तो ज्यादा नहीं होगा इसलिए इसको मैं screenshot ले करके आपको दिखा रहा हूँ इस तरह सेव करने सेव करने के बाद क्यूरी डिज लाइट पर जाए चूज फोटो गैलरी यह दिखिए यहाँ पर यहाँ फाइल साइज 161.0 कवी देख सकते हैं आपको मैं यहाँ पर दिखाने वाला हूँ कि 45 कवी का किस तरह करते हैं स्टार्ट पर क्लिक करें आप यहाँ से ही अपने सेर का आता है किसी दूसरी पास सेर का सेर जिसके पास बेज रहा हूँ केंसी पर क्लिक करें अब आपको दिखाने वाला हूँ कि 161.0 के बीसे किस तरह आप का यह कम हो चुका है इस देखिए हाँ पर की डियूज लाइट इस पर क्लिक करें डिटेल्स पर मोर पर क्लिक करें डिटेल्स पर क्लिक करें उसके देखिए 45.79 कवी तो इस तरह आप इस एपस में ज्यादा के भी के फोटो को या डाकोमेंट को कम साइज में असानिक से इसमें कर सकते हैं बहुत अच्छा एप्स है आपके समय को बचा सकता है दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बास में बताएं तथा डॉकमेंट सकेन, फोटो रिसिएज वह नाम तथा पिडियो बराने में कोई दिक्कत हो तो कमेंट सेशन में बताएं चैनल को लाइक करें दोस्तों के साथ सेर करें वह सब्सक्राइब परें तैंक्स फर वाचिंग